जय माता रानी। नवरात्रा में माता के विभिन्न स्वरूपों की पूजा की जाती है। उन्हें प्रसन्न करने के लिए विभिन्न प्रकार की साधनाएं भी की जाती है। गुप्त नवरात्रि में मनचाही सफलता के लिए विशेष उपाय किए जाते हैं। वही तंत्र शास्त्र के अनुसार गुप्त नवरात्रि में किए गए उपाय जल्दी ही शुभ फल प्रदान कर सकते हैं। धन, नौकरी, स्वास्थ्य, संतान, विवाह, प्रमोशन आदि कई मनोकामनाएं यदि आप इन 9 दिनों में करोगे तो इन उपायों से आपको ये सब मिल सकता है। दोस्तों, आपको जो भी ज़रूरत हो तो उसके अकॉर्डिंग आपको वही उपाय करना है, ज़रूरत के हिसाब से ही आपको उपाय करने हैं। तो 9 उपाय बताऊंगा, तो इन उपायों को पूरा ध्यान से सुनना और आपको कौन सा उपाय अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। यदि कोई इंसान को मनपसंद वर के लिए अगर उपाय करना है तो गुप्त नवरात्रि के दौरान तृतीया, पंचमी, सप्तमी और नवमी के अपने आसपास स्थित किसी शिव मंदिर जाए। वहां भगवान शिव एवं पार्वती पर जल एवं दूध चढ़ाए। पंचोपचार, चंदन, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य से उनका पूजन करें। अब मोली, मोली का मतलब होता है पूजा में उपयोग किए जाने वाला लाल धागा, से उन दोनों के मध्य गठबंधन करें। अब वहां बैठकर लाल चंदन की माला से मंत्र का जाप 108 बार करें। मंत्र यह, हे गौरी शंकरा अर्धांगी, यथा तवम शंकर प्रिया तथा माँ कुरु कल्याणी, कांत कांताम सुदुर्लभाम। इसके बाद 3 महीने तक रोज इस मंत्र का जाप शिव मंदिर में अथवा अपने घर के पूजा कक्ष में माँ पार्वती के सामने 108 बार घर करें। घर पर भी आपको पंचोपचार पूजा करनी है। पंचोपचार बताया है मैंने ऊपर, चंदन हुआ, पुष्प, धूप, दीप और नैवेद्य। दूसरा उपाय है शीघ्र विवाह के लिए। दोस्तों, आपको अलग-अलग उपाय बता रहा हूँ, 9 उपाय से ज़्यादा बताऊंगा। आपको कौन सा उपाय करना है वो आपको तय करना है। आपको जिसकी ज़रूरत है उसी हिसाब से उपाय करना, और हर एक उपाय शाश्वत सत्य है और ये गलत कभी नहीं होगा, क्योंकि ये ग्रंथों में, शास्त्रों में लिखा हुआ है और वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। माता रानी आपकी मनोकामना जरूर पूरी करेगी। शीघ्र विवाह के लिए आपको क्या उपाय करना है कि गुप्त नवरात्रि में शिव पार्वती का एक चित्र अपने पूजा स्थल में रखें।
और उनकी पूजा अर्चना करने के पश्चात मंत्र का 3, 5 या 10 माला जाप करें। जाप के बाद भगवान शिव से विवाह में आ रही बाधाओं को दूर करने की प्रार्थना करें। मंत्र है ओम शं शंकराय सकल जन्मार्जित पाप विध्वंसनाय पुरुषार्थ चतुष्टय लाभाय च पतिम में देहि कुरु कुरु स्वाहा। तो आपको ये मंत्र बोलना है और जब तक इस मंत्र का उच्चारण आप पूरा ना कर ले तब तक आपको एक जगह से उठना नहीं है और आपको ये उपाय जरूर करना है। तीसरा उपाय है दाम्पत्य सुख के लिए। दोस्तों, जो भी माता रानी के परम भक्त हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। माता रानी आपकी मनोकामना जरूर पूरी करेगी। यदि जीवन साथी से अनबन होती रहती है तो गुप्त नवरात्रि में प्रतिदिन नीचे लिखी चौपाई को पढ़ते हुए 108 बार अग्नि में से घी से आहुतियां दें। अब नित्य सुबह उठकर पूजा के समय इस चौपाई को 21 बार पढ़ना है। यदि संभव हो तो अपने जीवन साथी से भी इस चौपाई का जाप करने के लोग कहे। चौपाई है, सब नर करई परस्पर प्रीति, चलई सो धर्म निरत श्रुति नीति। तो आपको ये चौपाई 21 बार पढ़नी है। तो आपको इस चौपाई को पढ़ना है और ये उपाय करना है। चौथा उपाय है जो हम सभी को आजकल इसकी ज़रूरत होती है, धन लाभ के लिए। पैसा हर किसी के लिए ज़रूरी है आज की दुनिया में। तो आप अगर ये उपाय करना चाहते हो तो प्लीज़ दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक कर दो। गुप्त नवरात्रि के समय कम से कम 5 दिन सभी कार्यों से निवृत्त होकर उत्तर दिशा की ओर मुख करके पीले आसन पर बैठ जाइए। अपने सामने तेल के 9 दीपक जला ले। ये दीपक साधना काल तक जलते रहने चाहिए। दीपक के सामने लाल चावल, चावल को रंग ले कि एक डेरी बनाए, फिर उस पर एक श्री यंत्र रखकर उसका कुमकुम फूल धूप दीप से पूजन करें। उसके बाद एक प्लेट पर स्वास्तिक बनाकर अपने सामने रखकर उसका पूजन करें। श्री यंत्र को अपने पूजा स्थल पर स्थापित कर ले और शेष सामग्री को नदी में प्रवाहित कर दे। इस प्रयोग से आपको अचानक धन लाभ होने के योग बन सकते हैं। दोस्तों, मुझे पता है आप इस उपाय को करोगे, परंतु ध्यान रखना जैसा मैंने ये उपाय बताया है उसी अकॉर्डिंग आपको ये उपाय करना है, तभी आपको फल मिलेगा। कोई भूल नहीं होनी चाहिए। मैं आपको फिर बता देता हूँ। तो अगला उपाय मनचाही दुल्हन के लिए।
गुप्त नवरात्रि के समय जो भी सोमवार आए उस दिन सुबह किसी शिव मंदिर जाए, वहां शिवलिंग पर दूध, दही, घी, शहद और शक्कर चढ़ाते हुए उसे अच्छी तरह से साफ करें, फिर शुद्ध जल चढ़ाए और पूरे मंदिर में झाड़ू लगाकर उसे साफ करें। अब भगवान शिव की चंदन, पुष्प एवं धूप दीप आदि से पूजा अर्चना करें। रात 10 बजे बाद अग्नि प्रज्वलित कर ओम नमः शिवाय मंत्र का उच्चारण करते हुए घी से 108 आहुति दे। अब 40 दिनों तक नित्य इसी मंत्र का 5 माला जाप भगवान शिव के सम्मुख करें। इससे शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूर्ण होने के योग बनेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको मनचाहे दुल्हन चाहिए तो आपको ये उपाय तो करना ही पड़ेगा और ये उपाय शिव गौरी का उपाय है जो कभी भी खंडित नहीं होता है, मतलब आपकी मनोकामना पूरी ही होगी। अगला उपाय है, पर आपको उपाय सुनने से पहले दोस्तों फिर हाथ जोड़ के विनती है कि आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगला उपाय है इंटरव्यू में सफलता का उपाय। यदि आपको इंटरव्यू देने जा रहे हो तो उससे पहले ये उपाय करके ही जाना है। इस उपाय को करने से आपको सफलता में पाने से कोई रोक नहीं सकता। गुप्त नवरात्रि में मंगल, गुरु और शुक्र के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद सफ़ेद रंग का सूती आसन बिछाकर पूर्व दिशा की ओर मुख करके उस पर बैठ जाइए। अब अपने सामने पीला कपड़ा बिछाकर उस पर 108 दानों वाली स्फटिक की माला रख दे और इस पर केसर व इत्र छिड़क कर इसका पूजन करें। इसके बाद धूप दीप और अगरबत्ती दिखाकर मंत्र का 31 बार उच्चारण करें। इस प्रकार 11 दिन तक करने से वो माला सिद्ध हो जाएगी। जब भी किसी इंटरव्यू में जाए तो इस माला को पहन कर जाए। ये उपाय करने से इंटरव्यू में सफलता की संभावना बढ़ सकती है। ओम ह्लीं वागवादिनी भगवती मम कार्य सिद्धि कुरु कुरु फट स्वाहा। आपको ये मंत्र का उच्चारण करना है। लाभ बढ़ाने का उपाय। दोस्तों, अगर आप बिजनेस में कोई करते हो तो आपको लाभ नहीं हो रहा है या अदर कोई रीजन की वजह से या कोई अलग काम में आपको लाभ नहीं मिल रहा है तो आप ये उपाय ज़रूर करना। दोस्तों, एक प्यारा सा कमेंट माता रानी के नाम पर ज़रूर कर देना।
कि गुप्त नवरात्रि में सोमवार और शुक्रवार के दिन सुबह स्नान कर साफ कपड़े में अपने सामने मोती शंख को रखें और उस पर केसर से स्वास्तिक का चिन्ह बना दे। इसके बाद इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। मंत्र जाप के ये है नियम। इस मंत्र को जाप करने के जो नियम बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुनना। मंत्र का जप स्फटिक माला से ही करें। मंत्र का उच्चारण के साथ एक एक चावल इस शंख में डालें। इस बात का ध्यान रखें कि चावल टूटे हुए नहीं होने चाहिए। इस प्रयोग का लगातार 9 दिन तक करना है। इस प्रकार रोज एक माला का जाप करें। उन चावलों को एक सफ़ेद रंग के कपड़े की थैली में रखें और 9 दिन के बाद चावल के साथ शंख को भी उस थैली में रखकर तिजोरी में रख दें। इस उपाय से घर की बरकत बढ़ सकती है। अगला उपाय है आठवां उपाय, माता जगदम्बिका को आम अथवा गन्ने के रस से स्नान करवाया जाए तो लक्ष्मी और सरस्वती ऐसे भक्त का घर छोड़कर कभी नहीं जाती है। वहाँ नित्य ही संपत्ति और विद्या का वास रहता है। नौवां उपाय, वेद पाठ के साथ यदि कपूर, अगरू, अगरू का मतलब होता है कोई सुगंधित वनस्पति, केसर, कस्तूरी व कमल के जल से देवी को स्नान कराया जाए तो सभी प्रकार के पापों का नाश हो जाता है तथा साधक को थोड़े प्रयासों से ही सफलता मिलती है। दसवां उपाय है द्राक्षा अर्थात दाख के रस से यदि माता जगदम्बिका को स्नान करवाया जाए तो भक्तों पर देवी की कृपा बनी रहती है। ग्यारहवां उपाय, इसी प्रकार यदि देवी को दूध से स्नान करवाया जाए तो व्यक्ति सभी प्रकार की सुख समृद्धि का स्वामी बनता है। तो आपको हमारे ये उपाय कैसे लगे? यदि आपको हमारे उपाय सही लगे तो आपको कौन सा उपाय पसंद आया कमेंट करके ज़रूर बताना और कमेंट में जय माता रानी लिखने में कोई संकोच मत करना।